नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले टेक न्यूज़ और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल इंडियन टेक जुगाड़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Indian Jugad Tech में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पर reliance की तरफ से नया ऑफर आया है जिसमें आपको रोजाना एक जीबी डाटा दिया जा रहा है। तो क्या है पूरा ऑफर, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा, जब से Reliance Jio आया तब से सभी कंपनियों की तरफ से काफ़ी अच्छे डाटा ऑफर्स दिए जा रहे हैं। अभी जो reliance की तरफ से पहले ऑफर आया था वो रमज़ान ऑफर था, जिसमें आपको सात सौ छियासी रुपये वाला रिचार्ज कराना था, लेकिन वो प्राइस काफ़ी महंगा था, इसलिए अब reliance की तरफ से नया ऑफर आया है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है, ये जो ऑफर आया वो Reliance Jio की तरफ से नहीं है, ये ऑफर Reliance GSM की तरफ से और ये सिर्फ फोर जी यूज़र्स के लिए है। अगर आपके पास Reliance GSM है तो आप ये ऑफर ले सकते हैं। आपको 193 का रिचार्ज कराना है। अगर आप 193 का रिचार्ज करा लेते हैं तो वहाँ पर आपको रोज़ाना एक जी बी डाटा मिलेगा पूरे 28 डेज़ के लिए। और इस ऑफर का जो नाम रखा गया है वो नाम रखा गया है Internet Dhamaka Offer. सो फ्रेंड्स, जैसा कि नाम से यहाँ पर आपको पता चल रहा है, ये ऑफर सिर्फ इंटरनेट यूज़र्स के लिए, यानी कि इस ऑफर के तहत आपको ना तो बिल्कुल भी कोई भी एसएमएस फ्री मिलने वाला है, ना ही कोई कॉलिंग्स आपको फ्री मिलने वाली है। तो इस ऑफर के तहत यानी, यानी कि 193 के Internet Dhamaka Offer में आपको 28 डेज के लिए रोजाना एक जी बी डाटा मिलने वाला है। सो फ्रेंड्स, अगर आप Reliance GSM यूज़ कर रहे हैं और आपके पास Reliance GSM का फोर जी सिम है तो काफ़ी अच्छा ऑफर है, फिलहाल ये ऑफर ले सकते हैं। और Reliance GSM और जो Reliance Jio का नेटवर्क वो एक ही नेटवर्क है, तो आप ट्राई करके देख सकते हैं कि आपको शायद कुछ अच्छा स्पीड वहाँ पर मिल सकता है, क्योंकि काफ़ी लोगों की शिकायत रहती है कि Reliance Jio में उनको इतना अच्छा स्पीड जो है नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि जो Reliance Jio के सब्सक्राइबर है वो काफ़ी ज़्यादा हैं। तो एक बार ट्राई करके आप देख सकते हैं कि Reliance GSM में आपको किस प्रकार का जो फोर जी स्पीड है वो मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।